Hello and good morning everyone, मेरा नाम है अजय जागलान। इजी इकोनॉमिक्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं। तो आशा करता हूं बच्चे आप सभी सकुशल होंगे अपने घर पे। तो बच्चों आज का जो हमारे पास नेक्स्ट सेशन है, सेशन नंबर फोर, जिसको हमें कवर करना है, उसका नाम है team work. जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हम लोग जो यूनिट कर रहे हैं, यूनिट नंबर टू, जिसका नाम है self managment skills. तो उस मैनेजमेंट स्किल्स में हमें एक मैनेज, खुद को मैनेज करना, खुद को औरों के अनुसार ढालना, खुद को एक वन मैन मिलिट्री के रूप में काम करना, वन मैन आर्मी के रूप में काम करना, खुद को एक टीम के अंदर ढालना, ठीक है, एक टीम के रूप में काम करना, वो जो सारी कैपेबिलिटीज हैं आपकी, वो आपको यहाँ पर समझाई जा रही हैं। जो आज का सेशन है उसके अंदर हमें कवर करना है कि team work क्या होता है, हम लोग team work से क्या हमें हेल्प मिलती है, हमें team work क्यों करना चाहिए बच्चे, ठीक है। तो सेशन को कवर करते हैं बच्चे। कहता है कि just imagine that there is a function in your house, कि आपके घर पे कोई भी काम होता है बच्चे। देखो एक सिंपल सी डेफिनेशन है, अगर आपके घर पे कोई काम होता है तो उस काम को आप या तो अकेले करेंगे या फिर आप जो पूरी फैमिली है, दोस्त हैं, पूरे फैमिली मेंबर्स हैं, सब मिलजुल के काम करेंगे, ठीक है। अगर कोई इकलौता काम करता है तो वो कितने टाइम पीरियड में उस काम को पूरा करेगा, ठीक है। अगर सब मिलजुल के काम को डिवाइड कर लेते हैं आपस में कि भाई ये घर का ये मेंबर ये काम करेगा, ये मेंबर ये वाला काम करेगा और बाकी जो बचते हैं वो ये वाले काम करेंगे, तो काम को पूरा करने में कितना टाइम लगता है, ठीक है। यहीं से हमें नॉलेज मिलती है कि team work का इफेक्ट किसी काम को पूरा करने के लिए क्या होता है और कितना बड़ा उसका रोल होता है बच्चे, ठीक है। देखो जो सारे फैमिली फैमिली मेंबर्स हैं वो एक साथ आ जाते हैं काम को पूरा करने के लिए, काम को डिवाइड कर लेते हैं, ठीक है। अगर 100% काम है तो उसको 10%, 20%, 50%, 30% कुछ अपने जो एक्सपेक्टेड रेशियो है उसके अकॉर्डिंग उसको डिवाइड कर लेते हैं और काम को जल्दी पूरा कर लेते हैं और उसके अंदर उसको सक्सेस भी मिलती है। वहां पर वो जो फेलियर के चांसेस हैं वो बहुत थोड़े हो जाते हैं बच्चे। तो जो team work है, देखो जैसा आपके सामने एक इमेज है, जो काफी सारी जो चींटियां हैं बच्चे, चींटियां अपने वजन का दस गुना तक का वेट है, जो वजन है उसको उठा सकते हैं, लेकिन अगर वो इकलौते काम करते हैं तो कितना वेट उठा पाएंगे। अगर काफी सारी चींटियां मिलके काम करती हैं तो आप इमेज में देख सकते हैं कि तीन चार चींटियां हैं, चार चींटियां हैं, वो किसी वजन को उठा रहे हैं। एक team work के रूप में आपको एग्जाम्पल शो किया जा रहा है बच्चे। और आप बहुत पहले से बचपन से एक कहानियां भी सुनते आ रहे हैं बच्चे कि एक पिता था, हॉस्पिटल में था, वो बेड पे मरने की हालत में था, उसने अपने चार बच्चों को बुलाया, एक एक लकड़ी दी कि तोड़ो, सबने एक एक आसानी से तोड़ दी, ठीक है। और उसने एक दोबारा सबको सारी लकड़ियां दोबारा इकट्ठी करके दी कि अब इनको तोड़ो, उनको कोई भी नहीं तोड़ पाया। उसने सिखाया कि एकता में बल है, यूनिटी सिखाया, और वही यूनिटी एक टीम के रूप में काम करती है, ठीक है बच्चे। जो पूरा पाठ का लेसन का सार था, मोरल था, वो ऐसा ही कुछ है हमारे पास। जो टीम की डेफिनेशन है वो आपको सिखा देता हूं मैं। देखो कहता है कि टीम की एक प्रॉपर डेफिनेशन है कि टुगेदर एवरीवन अचीव मोर। अगर सारे एक साथ मिल जाते हैं, सारे एक साथ अलग अलग लोग इकट्ठे मिल जाते हैं तो वो ज़्यादा अचीव कर सकते हैं, ज़्यादा पा सकते हैं। अकेले अकेले तो सब परेशान हो जाएँगे, थोड़ा कर पाएँगे, अपनी कैपेबिलिटीज को पूरा नहीं कर पाएँगे बच्चे। एक क्रिकेट टीम होती है, एक इकलौता प्लेयर तो सबको नहीं जिता सकता, पूरी टीम को बच्चे, पूरे देश को नहीं नहीं जिता सकता। सब मिलके खेलेंगे, एक बॉलर होगा, एक अच्छा फील्डर होगा, बैट्समैन होगा, ठीक है, विकेट कीपर होगा, ठीक है बच्चे, फील्डर्स होंगे, ये सब अपना कंट्रीब्यूशन देते हैं टीम को जिताने के लिए बच्चे, ठीक है। आगे कहता है कि जो टीम होती है हमारे पास, देखो एक फुटबॉल का मैच है, आपको एग्जांपल दिया गया है, सारे खिलाड़ी 11 के 11, 12 के 12 खिलाड़ी एक साथ खेलते हैं बॉल को जो अपोनेंट है उसकी गोल पोस्ट में पहुँचाने के लिए। अब इकलौता जो, अगर मान लो कोई इकलौता खेल, इकलौता बंदा खेलता है, वही गोल कीपिंग करेगा, वही स्ट्राइकर की भूमिका निभाएगा, वही डिफेंडर की भूमिका निभाएगा, वही डी के अंदर खेलेगा और वही नेक्स्ट जो अपोनेंट की गोल पोस्ट उसमें गोल पोस्ट गोल करेगा बच्चे। एक बंदा इतना सारा काम कैसे कर सकता है? नहीं, वहाँ पर जरूरत पड़ेगी टीम की। हर कोई अपने पोजीशन का, हर कोई अपनी गेम की पोजीशन का एक परफेक्ट प्लेयर होगा, वो एक स्पेशलिस्ट होगा बच्चे, ठीक है। आगे कहता है देखो जो जय और अशोक हैं, आपको एग्जाम्पल के तौर पे समझाया गया है, दोनों अलग अलग हैं। अगर देखो दोनों में कंपैरिजन करते हैं, जय के बारे में पढ़ते हैं कि Jay loves being part of team. Jay team का हिस्सा बनना चाहता है, वो हमेशा टीम में काम करना चाहता है and helps his team members in improving their skills. और हमेशा जो अपनी टीम के मेंबर्स हैं उनकी स्किल्स को इंप्रूव करता है, उनकी जो स्किल्स हैं, क्वालिटी हैं, उसके उनके अंदर इंप्रूवमेंट करने की कोशिश करता है। He volunteers to keep his neighbourhood clean by participating in community cleaning drive. के जो मोहल्ले, आसपास के मोहल्ले में जो साफ सफाई होती है उसके अंदर वो अपना योगदान भरपूर मात्रा में देता है कि साफ सफाई रहे। तो आप जय जैसा बनना चाहेंगे या फिर जो अशोक है, Ashok likes to score goals, Ashok अके, अकेला काम करना चाहता है। He is the highest goal scorer and he proud of it. वो इकलौता बहुत बड़ा गोल स्कोरर है और एक प्राउड, अपने आप पे प्राउड करता है। He does not pass the ball even at the cost of his team losing the game. अगर उसकी टीम हार भी रही हो ना, तब भी वो गोल बॉल को पास नहीं करता गोल को पूरा करने के लिए। मतलब कहीं ना कहीं उसके माइंड में नेगेटिविटी है, वो अपने आप को ही ज्यादा सोचता है, घमंड है उसके अंदर। और लास्ट पॉइंट में कहता है if everyone else scores the goal he is jealous. अगर उसके अलावा कोई और गोल कर देता है वो जेलस फील करता है बच्चे। तो मुझे कमेंट सेक्शन में सारे बच्चे लिख के बताएँगे, अपना आंसर देंगे, आप जय जैसा बनना चाहते हैं या फिर आप अशोक जैसा बनना चाहते हैं, आप अशोक की तरह बिहेव करते हैं या फिर आप जय की तरह बिहेव करते हैं, ठीक है। जय में कौन सी ऐसी क्वालिटीज हैं जो आपको अच्छी लगती हैं और अशोक के अंदर ऐसी कौन सी जो उसकी क्वालिटीज हैं या फिर उसके अंदर ऐसी कौन सी कमियाँ हैं जिसको आप सुधार करना चाहेंगे बच्चे। मुझे कमेंट सेक्शन में अपना आंसर जरूर देना बच्चे, ठीक है।
देखो आगे जो team work है उसके बेनिफिट्स बताए गए हैं हमें। बेनिफिट्स कौन कौन से हैं भाई? देखो कहता है everyone has role to play a team, सबका एक रोल है टीम में खेलने के लिए। So to pressure to succeed is not on one individual individual के जो प्रेशर है, टीम अगर खेलती है तो जो हारने का जीतने का प्रेशर होता है, खेलते हुए प्रेशर होता है, वो इकलौते बंदे के ऊपर नहीं आ पाता, वो एक पूरी टीम उसको झेल लेती है, ठीक है। आपको सपोर्ट सिस्टम के तौर पे काम करता है, हेल्प प्रोवाइड करता है, ठीक है। आपको जब सक्सेस मिलती है टीम के तौर पे आपको अच्छा फील होता है और जो काम है वो आपका बहुत जल्दी हो जाता है बच्चे। तो आपको काफी सारे इमेजेस शो की गई हैं यहाँ पर एक team work को समझाने के लिए, ठीक है। एक रब, रग्बी का प्लेयर है बच्चे, ठीक है। आप देखो जीतते हैं कैसे एंजॉयमेंट करते हैं, टीम के रूप में, रूप में काम करते हैं बच्चे। तो मैं आपको एक जो एक अच्छी सलाह दूँगा कि अपने आप को हमेशा एक देखो बहुत अच्छी क्वालिटी होती है वन मैन आर्मी के रूप में काम करना, इकलौते काम करना, ये स्किल्स भी आपके पास होनी चाहिए। लेकिन एक टीम के रूप में काम करना है, कैसे हेल्प करनी है, कैसे प्रेशर को हैंडल करना है, वो नॉलेज भी आपके पास होना चाहिए। और टीम में काम करना बहुत लकी चीजें होती हैं बच्चे, बहुत अच्छी बात होती है टीम में काम करना, ठीक है। दोनों ही पॉइंट अपने आप के अपने आप में एक वन मैन आर्मी के रूप में और एक पूरी टीम के रूप में काम करना, दोनों डिफरेंट चीजें हैं। लेकिन वन मैन आर्मी में क्या है बच्चे, सिंगल पर्सन में क्या दिक्कत होती है कि बहुत सारे लोग ऐसे, सबका नेचर डिफरेंट होता है बच्चे, घमंड करने लग जाते हैं, उनको ईगोइस्टिक प्रॉब्लम हो जाती है कि वही सब कुछ है, वही अकेले सब कुछ कर सकते हैं। ये भूल कभी भी किसी को नहीं होनी चाहिए बच्चे, ठीक है। तो जो ये सेशन था उसके अंदर सिर्फ इतना ही। कुछ क्वेश्चन है हमारे पास वो कर लेते हैं, कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन हैं जो आपको यहाँ से कवर करने हैं बच्चे। जो मैंने चैप्टर समझाया, यूनिट सेशन समझाया है आपको, यहाँ से आपके लिए वो आसानी से कवर हो जाएँगे। वो क्वेश्चंस कौन से हैं? What is team work, team work होता क्या है आपको बताना है, ठीक है। Describe your biggest achievement when you worked in a team, आपको अपनी खुद की एक अचीवमेंट बतानी है जब आपने एक टीम में एक टीम मेंबर के रूप में काम किया है। थर्ड क्वेश्चन में कहता है what are the benefits of working in a team, कि टीम में काम करने के क्या फायदे होते हैं, बेनिफिट्स क्या हैं। और फोर्थ क्वेश्चन में what quality should be should a good leader possess, कि जो टीम का एक लीडर होता है ना उसके अंदर कौन कौन सी अच्छी क्वालिटीज हैं जो होनी चाहिए। अगर आप एक लीडर हैं, कमेंट सेक्शन में आप सभी को बताना है, अगर आप देश के प्रधानमंत्री बनना चाहते हैं, ठीक है, किसी टीम के कैप्टन बनना चाहते हैं, तो आपको कौन सा लगता है कि एक अच्छी क्वालिटीज होनी चाहिए टीम लीडर के अंदर, मुझे कमेंट सेक्शन में सारे बच्चे जरूर लिख के बताएँ। यहाँ से मैं आपका एक आईक्यू लेवल चेक करना चाहता हूँ कि आप टेंथ क्लास में होने के बावजूद आपका माइंड कितना डेवलप हो चुका है कि आप टीम को एक किस तरीके से देखते हैं, किस एंगल से आप team work को देखते हैं, ठीक है। तो ये आपके काफी काफी सारे क्वेश्चंस थे, यहाँ पर आप यहाँ से आपको वो सारे कवर करने हैं बच्चे, ठीक है। आज के सेशन में सिर्फ इतना ही। आशा करता हूँ आपका पूरा सेशन क्लियर हुआ होगा। अगर सेशन से रिलेटेड कोई भी डाउट है, कोई क्वेरीज हैं, तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखें। और बच्चे जो क्वेश्चंस मैंने आपको वीडियो के दौरान पूछे हैं उनके आंसर मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख के बताएं। और जितना ज्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें, क्योंकि ये बहुत एक स्किल इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है बच्चे, और टेंथ क्लास के सभी बच्चे इसको कवर करते हैं, ठीक है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। बहुत मैं देखता हूं बच्चे, बहुत सारे बच्चे वीडियो को देखते हैं पर चैनल सब्सक्राइब उन्होंने अभी तक नहीं किया है, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आपको रिसेंट जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है वो आपको आसानी से मिल जाए, ठीक है बच्चे। Thanks for listening, have a great day.